स्टार प्लस के सबसे पॉपलर सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है ने कैसा रिकॉर्ड बना दिया है जिसे तोड़ पाना आप किसी दूसरी शो के लिए लग भग नामुम्किन जैसा ही दिखाई देता है जी हाँ आप एकदम सही सुन रहे हैं ये रिष्टा की शुरुआत 12 जन्वरी 2009 को हुई थी और अब ये सबसे ज्यादा दिन चलने वाला भारतिय शो बन गया है शो ने हाल ही में 25 सो एपिसोड पूरे कर लिया है इस तरह से टीवी की दुनिया में ये रिष्टा क्या कहलाता ह पहला ऐसा कमर्शियर टीवी शो बन चुका है जिसने इतने एपिसोड का रिकॉर्ड पार कर लिया है अब भी ये शो टॉप 10 में लगातार बना हुआ है बताद एकी स्टार प्लस के शो साथ निभानस साथियों कलर्स के शो बाली का वदू ने भी 2000 एपिसोड पूरे किये ह लेकिन इसके तुरंद बाद ये शो बंद भी हो गए वैसे ये रिष्टा क्या कहलाता है कुछ सब टीवी के मश्यूद धारावाहिक तारिक महतक और टच चश्मा से टफ कॉम्पेटिशन मिलने की उम्मीद है क्योंकि इसने अभी तक कुल 2314 एपिसोड पूरे कर लिये हैं देखना दिल्चस्प रहेगा कि आखिर वह कौन सा शो होगा जो ये रिष्टा क्या कहलाता है का रिकॉर्ड तोरता है आपको हमारी स्टोरी कैसे लगी हमें कमेंट करके बताना मत भूलेगा और बॉलिवूर्ड से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहेए नमफ न्यूस